नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। जहां दोस्तों आइए आज के आउटसोर्सिंग कच्चे कर्मचारी जुड़ी कुछ खबरों को जल्दी से जान लेते हैं, कहां से क्या खबर आई है। तो सबसे पहली खबर देख लेते हैं दोस्तों, आज यहाँ पर पुलिस कर्मचारियों की तरह अब एसपीओ भी कर सकेंगे मुफ्त यात्रा। जी हाँ, एसपीओ जो पुलिस विभाग में दोस्तों काम करते हैं, स्पेशल पुलिस ऑफिसर ग्यारह हजार से ज़्यादा है दोस्तों जो कॉन्ट्रैक्ट पर काम कर रहे हैं हरियाणा पुलिस में। जी हाँ, कॉन्ट्रैक्ट पर दोस्तों ये काम करते हैं, उन्नीस से बीस हज़ार रुपये इनकी सैलरी होती है। तो दोस्तों इस वजह से ये चाह रहे थे कि इनको भी रेगुलर कर्मचारियों की तरह है जो है पुलिस विभाग के जो रेगुलर कर्मचारी हैं उनकी तरह से दोस्तों हरियाणा रोडवेज में फ्री बस सेवा का लाभ दिया जाए। तो अब दोस्तों इनकी जो है ये जो मांग है ये मान ली गई है। इन्होंने मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के सामने ये अपनी मांग उठाई थी और लंबे समय से इनकी ये मांग थी फ्री बस सेवा इनको दी जाए। तो दोस्तों बता दें आप लोगों को, अब इनके वेतन से एक सौ बीस रुपये महीना जो है कटेंगे और इस एक सौ बीस रुपये महीना के आधार पर इनको हरियाणा रोडवेज में दोस्तों जो है फ्री बस सेवा का लाभ दिया जा सकेगा। तो जो रेगुलर कर्मचारी हैं उनको तो पहले से ही ये लाभ मिलता है, उनके भी इसी तरह से कटते हैं और अब इनके भी कटेंगे। तो ग्यारह हज़ार से ज़्यादा दोस्तों, ग्यारह हज़ार बावन अगर बात करें तो सही आंकड़े इन्होंने बताया हुआ है, ग्यारह हज़ार बावन एस पी ओ लगे हुए हैं हरियाणा पुलिस में कॉन्ट्रैक्ट पर। इनको भी अब फ्री बस सेवा का लाभ मिलने जा रहा है मात्र एक सौ बीस रुपये में। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देख लीजिए फतेहाबाद भास्कर से अपडेट है। पॉलिटेक्निकल गेस्ट फैकल्टी ने मांगों को लेकर सौंपा है मांग पत्र। जी हाँ, गवर्नमेंट पॉलिटेक्निकल फैकल्टी संगठन का एक प्रतिनिधि मंडल दोस्तों अपनी मांगों को लेकर हरियाणा सार्वजनिक उपक्रम ब्यूरो के चेयरमैन सुभाष बराला से दोस्तों इनके निवास स्थान पर मिला और इन्होंने यहाँ पर अट्ठावन साल तक जॉब सिक्योरिटी की मांग की और पॉलिसी बनाकर रेगुलर करने की मांग की। बता दें दोस्तों आप लोगों को इन्हें काफ़ी जो सकारात्मक रुख देखने को मिल रहा है सरकार की तरफ से। इन्हें बता दें अभी जो अभी कुछ शायद एक या दो दिन पहले ही जो मुख्यमंत्री साहब ने आश्वासन भी दिया है कि इनको हो सकता है, पूरी पूरी संभावना है 99.9% मान लीजिए पूरी पूरी संभावना है इनको जॉब सिक्योरिटी मिल जाएगी। जो हरियाणा के सरकारी स्कूलों में काम कर रहे हैं, जो गेस्ट टीचर हैं, उनकी तरह से दोस्तों अब आईटीआई के गेस्ट टीचर मान लीजिए इनको भी जो है जॉब सिक्योरिटी मिल जाएगी, क्योंकि जो स्कूलों में काम कर रहे हैं गेस्ट टीचर उनको भी अठावन साल की जॉब सिक्योरिटी दी गई है सरकार की तरफ से। तो अब इनको भी जॉब सिक्योरिटी मिलने की पूरी पूरी संभावना दोस्तों हो गई है कि इनको भी मिल जाएगी। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देख लीजिए पंचकुला भास्कर से अपडेट है। स्किल ट्रेनर एसोसिएशन ने सरकार के खिलाफ किया प्रदर्शन। जी हाँ, स्किल ट्रेनर जो दोस्तों एसोसिएशन कल पहुंची हुई थी यहाँ पर पंचकुला में सेक्टर पाँच में और प्रदर्शन कर रही थी अपनी मांगों को लेकर। क्या कुछ मांगे हैं यहाँ पर देख लीजिए। प्रदर्शन में इन्होंने एक तो जो प्रमुख मांग उठाई है वो है नियमितीकरण पॉलिसी दो हज़ार चौदह के तहत नियमित हुए कर्मचारियों को वरिष्ठता सूची में शामिल करते हुए एसीपी और पदोन्नति का लाभ दिया जाए, यानी कि प्रमोशन का लाभ दिया जाए जो दो हज़ार चौदह में पक्के हुए थे और इनकी जो है वरिष्ठता सूची एक तरह से सीनियर लिस्ट जारी की जाए। दूसरी इनकी प्रमुख मांग थी दोस्तों, एक जो आईटीआई फिटर अनुदेशक थे दोस्तों, इनकी जो है मृत्यु हो गई थी बता दें आप लोगों को, ये जो अपनी ड्यूटी के दौरान किसी छात्र ने जो शरारत कर दी थी और जो हमला कर दिया था, इस वजह से इनकी जो मृत्यु हो गई थी। तो अब यहाँ पर इनके लिए दोस्तों ये न्याय की मांग कर रहे हैं, इन्हें शहीद का दर्जा दिया जाए और 50 लाख रुपए की वित्तीय सहायता दी जाए, परिवार के एक सदस्य को सरकारी नौकरी दी जाए। तो ये भी इनकी एक प्रमुख मांग थी। अन्य कुछ और मांगे भी हैं, लेकिन जो प्रमुख मांगे हैं दोस्तों यहाँ पर कर्मचारी ने उठाई है वो अपने कर्मचारी साथी के लिए न्याय की ये मांग कर रहे हैं। हिसार से देख लेते हैं अगली खबर। यहाँ पर आंगनबाड़ी वर्कर और हेल्पर, यहाँ पर दोस्तों यूनियन के जो निदेशक के समक्ष रखी है मांग। जी हाँ, आंगनबाड़ी वर्कर और हेल्पर ने दोस्तों यहाँ पर जो निदेशक के सामने मांग रखी है, इसमें सबसे प्रमुख मांग है, इनके सामने जो समस्या खड़ी हो गई है वो है सरकार ने निर्णय लिया है कि भी जो आंगनबाड़ी वर्कर है वो भी प्रमोट होकर, जी हाँ प्रमोशन उनकी होकर वो सुपरवाइजर बन सकेंगे, लेकिन जो 50 परसेंट का दोस्तों जो कोटा इनका रखा है कि भाई जो पुराने कर्मचारी हैं वो प्रमोशन होकर 50 परसेंट कर्मचारी वो भाग ले सकते हैं, सुपरवाइजर जो है वो बन सकते हैं, ठीक है। लेकिन इनके सामने समस्या दोस्तों यही है कि एज की, तो उसमें एज बार लगा दी गई है, तो एज रिस्ट्रिक्शन की वजह से काफ़ी सारे जो कर्मचारी हैं इसमें भाग नहीं ले सकेंगे, तो उनकी उम्र ज़्यादा हो गई है, इस वजह से ये चाह रही हैं कि जो प्रमोशन का जो क्राइटेरिया रखा है उसमें से एज का जो क्राइटेरिया है उसको हटा दिया जाए। जी हाँ, ये चाहती हैं कि इनकी जो है एज जो है बार न इनके सामने आए, जब इनको प्रमोट करने का मौका आए तो सरकार के सामने। आगे देख लीजिए यहाँ पर सीएम आवास घेराव में कैथल डिपो के कर्मचारी लेंगे बढ़ चढ़कर भाग। जी हाँ, हरियाणा रोडवेज दोस्तों आज जो सीएम आवास का घेराव करने जा रही है। बता दें आप लोगों को दोस्तों, सीएम आवास का घेराव करने के काफ़ी लंबे समय से प्लानिंग चल रही थी हरियाणा रोडवेज की अपनी मांगों को लेकर, तो आज ये दोस्तों जो है प्रदर्शन होने जा रहा है। आगे देख लीजिए यहाँ पर पुरानी पेंशन और आठवें वेतन आयोग के लिए आंदोलन छेड़ेंगे कर्मचारी। जी हाँ, पूरे देश के दोस्तों जो कर्मचारी हैं आंदोलन की तैयारी कर रहे हैं। बता दें अट्ठाईस से तीस दिसंबर को दोस्तों जो कोलकाता में एक मीटिंग होनी है पूरे देश के जो कर्मचारी संगठन है उनके प्रतिनिधियों की, उसमें ये जो है निर्णय लिया जाएगा। तो हरियाणा से यहाँ पर बताया गया है फेडरेशन के अध्यक्ष सुभाष लांबा जो इसमें भाग लेने जा रहे हैं और इस उन्होंने यहाँ पर बताया 600 के करीब डेलीगेट्स इसमें भाग लेंगे। उन्होंने हरियाणा में दोस्तों जो इनकी कर्मचारियों की मांग है, हरियाणा में सरकारी कर्मचारियों के पदोन्नति में विभागीय परीक्षा और haryana kaushal rojgar nigam में पंजीकृत ठेका कर्मचारियों को अनुभव के आधार पर वेतन न देने का जो सरकार ने निर्णय लिया है उसका खिलाफ दोस्तों ये आवाज़ उठाएंगे। जी हाँ, हरियाणा सरकार ने लेटर जारी करके बता दिया है कि जो kaushal rojgar nigam के माध्यम से कर्मचारी लगे हुए हैं उनको अनुभव का लाभ के आधार पर दोस्तों सैलरी नहीं दी जाएगी। तो कच्चे कर्मचारी के सामने दोस्तों एक यही तो थोड़ा सा एक बेनिफिट मतलब की उम्मीद होती है कि भाई जैसे जैसे अनुभव बढ़ेगा तो इनकी सैलरी बढ़ जाएगी, लेकिन सरकार ने वो जो है हक है वो भी छीन लिया है kaushal rojgar nigam में आने के बाद। इसके देख लीजिए आगे बढ़ते हैं।
हरियाणा बजट में एक सार्वजनिक खबर है दोस्तों, सभी को जानना बहुत जरूरी है सरकार कैसे काम कर रही है। हरियाणा बजट में युवाओं को पाँच करोड़ रुपए तक के स्टार्टअप के लिए उद्यम पूंजी निवेश के लिए 200 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया था, मगर एक भी रुपया आवंटित नहीं हुआ। जी हाँ, स्टार्टअप आप लोगों को पता होगा, सारे के सारे जो है पढ़े लिखे साथी हैं, तो स्टार्टअप या जैसे कि अपना कोई नया उद्योग लगाता है, कोई भी कैंडिडेट अपना जो है रजिस्ट्रेशन करवाता है, कोई नया आविष्कार करके और उसका उद्योग स्टार्ट कर देता है, उसका प्रोडक्शन स्टार्ट कर देता है, तो उसको अपना काम आगे बढ़ाने के लिए पाँच करोड़ रुपए तक के स्टार्टअप की दोस्तों जो है उद्यमिता पूंजी का निवेश के लिए दोस्तों जो है यानी कि एक कैंडिडेट पाँच करोड़ तक जो है खर्च कर सकता है, तो उसके लिए दो सौ करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया था। लेकिन इस 200 करोड़ में से दोस्तों एक रुपया भी खर्च नहीं किया गया। तो किस तरह से स्टार्टअप आगे बढ़ेंगे, किस तरह से युवा रोजगार आगे बढ़ा पाएंगे, आप लोग खुद सोच सकते हैं। और दूसरी यहाँ पर दोस्तों जो सार्वजनिक खबर है वो देख लीजिए, आज के भास्कर से ही है ये भी। संसद में पहली बार सरकार ने नहीं दिए सांसदों के तीन सौ सत्तावन सवालों के जवाब। तो अब आप लोग अपनी जो हैसियत सोच लीजिए, एक आम आदमी की क्या हैसियत है, जब संसद में दोस्तों सांसदों के जो सवालों के जवाब नहीं दिए जाते, तीन सौ सत्तावन सवालों के जवाब नहीं दिए गए, तो अब जब सांसद की ही कोई हैसियत नहीं रही तो आप अपनी हैसियत समझ सकते हैं भाई क्या कुछ है। तो तीन सौ सत्तावन सवाल कम तो नहीं होते हैं। चलो आ, हो सकता है भाई कोई ऐसा सवाल हो जिसका जवाब न देने का मतलब एक तरह से हो भाई नहीं भी दिया जाए, लेकिन तीन सौ सत्तावन सवालों के जवाब न दिए जाए ऐसा तो नहीं हो सकता। बताया गया यहाँ पर तारांकित और अतारांकित सवाल भी हटाए गए, तो बहुत सारे सवाल है जो यहाँ पर बताया गया है हटा भी दिए गए हैं। तो काफ़ी बड़ी संख्या दोस्तों इसको कह सकते हैं। अब आप लोग खुद समझदार हैं भाई, इसमें एक्स्ट्रा बातें कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है भाई, किस तरह से चीज़ें चल रही है आप लोग समझ लेना। तो दोस्तों ये थी सारी की सारी आज की आउटसोर्सिंग कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें। अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड आउटसोर्सिंग कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.